नमस्कार साथियो निश्य एकेडिमी के इस उनलाइन प्लेटफर्म पर आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में डिसकस करेंगे हम 18 फरवरी का चितना भी महत्यपुन हमारे मत्यप्रदेश का करंड़ पर जुन सकता है उसको तो वीडियो में लास्ट के इस चुरे दोस्तों आप सभी को निश्य परिवार की ओर से महाश्य व्रात्री की हार देख सुकामना है बाबा महाकाल का आशिरवाद आप पर बना रहे है और आपका जो भी लक्ष है लक्ष प्राप्ति करने में बाबा महाकाल आट की यहां पर मदद करें यही आश्या जो है हम करते हैं और हम यहाँ पर बाबा से ब्रात्ना करते हैं कि हमने जो सपने देखें वह सपने साकार करने में वह जो है हमारी पूरी तरीके से मदद करें तो दोस्तो एक बार फिर से आप सभी को निश्य परिवार की ओर शे महाशिवरात्री की हारदिक शुब कामना है त दोस्तो पहला कोशन निकल कराता है कि संस्कृति मंत्राले 22 से 25 फरवरी 2023 तक मध्यप्रदेश में पहली G20 संस्कृति समू बेठक का आजन कहां किया चारा है चार उप्षने खजुराहो साची राइसेनिया भिमबेट का तो दोस्तो राइट आंसर आपका यहां पर बनता है व जो है 22 से 25 फरवरी 2023 के मध्य पहली G20 संस्कृति समू बेठक की है जो आयोजने मध्यप्रदेश के खजुराहो में किया जा रहा है इसे जुड़ी जानकारी यहां पर देख लेते हैं तो संस्कृति की विराशत का सरक्षन और पुनर स्थारपन पहले G20 संस्कृति समू की बेठक का विश्य होगा खजुराहो में महराजा 16 साल कन्वेंशन सिंटर में इस थिम पर री एंडरेस यानि की रिटन और ट्रेजर सिर्शक से एक प्रदेशनी भी आयोजित की जाएगी इस ट्रेक के तद दूसरी और तीसरी बेठक ओडिसा के बुनेश्वर और करनाठक क हमपी में होगी तो पिहली संस्क्रति समुकी बेठक का आयोजन का हो रहा है मद्यप antiothisch के खजुराहों में दूसरी बेठक का होगी ओडिसा के बुनेश्वर में और तिसरी का होगी तो करनाठक के हमपी में दूस्तो इसका आयोजन किया चाहेगा तो कोशन अपने आप में बहुत ज़्यादा important यहाँ पर बनता है साथ दोस्तों तीन और option है यहाँ पर आपको देख रहे होंगे जिसमें है खजुराओ, साची, राइसेन और भिमबेटका तो दोस्तों साची की बात करें तो इसको जो है युनेस्को की जो विश धरोवर सुची है उसमें कब शामिल किया जाता है तो दोस्तों इसको 1989 में शामिल किया जाता है और भिमबेटका को वर्ष 2003 में शामिल किया जाता है और अगर खजुराओ की बात करें तो युनेस्को की धरोवर सुची में इसको 1986 में आपको शामिल किया जाता है खजुराओं काहां पर है दोस्तों छतरपूर में आपको देखने को मिलेगा साची राइसेन में और बिमबिट का भी आपको जो है राइसेन में देखने को मिलेगा तो यहां कुछ मद्यप्रदेश के वह प्रमुग्या धरोर इस्तले जिनकों की युनेस को द्वारा अपने विश्वदरोर की सुची में शामिल किया गया है तो यहां से भी कई बार एक्जाम में कोशन दोस्तों पूछा जा चुका है अगला कोशन है कि मद्यप्रदेश में पहली बार किन दो शहरों का जेव विविद्यता सुचकांक जारी किया है चार उप्शन है इंदोर बोपा और इंदोर का शहरी जेव विविद्यता सुचकांग सीटी बायो डाइवर्सीटी इंडेक्स जारी किया है इस्तानी जेव विविद्यता एकोसिस्टम सर्विस और नगरी निकाई गवर्नेंस को प्रात्मिक्ता देते हुए तेविक संकेतों पर कराए गए सर्वक्षन में बहुत दर में से 44 अंक बोपाल और 35 इंदोर शहर को मिले है सिंगापूर सुचकांग को आदार बना कर बनाई गाइडलाइन पर किये गए इस सर्वक्षन में वन्यजीव संस्थान देहरादून और ICLAI साउथ एशिया ने सयोग किया है तो यह इंपोर्टेंट बनता है कि म बायो डायवर्सीटी इंडेक्स जारी हुआ है तो अपने आप में इंपोर्टेंट यहापर बनता है साथ ही दूस्तों इंदोर और भॉपाल इन दोनों की बात करें तो यहापर आपका पुलीस कमिशनरी सिस्टम जो है आपका लागू कर दिया गया है तो यह भी दर्म भूपाल को एक जीला आपका बनाया जाता है इसको जीलो की नगरी के नाम से भी दोस्तों इसको जाना जाता है और मद्यप्देश का सरवादिक जनसिंख्या घनातों आपका कहा पर है तो दोस्तों भूपाल में है और कितना है तो 855 प्रतिवर्ग किलोमेटर जो है आपने आपमें यहाँ पर इंपोर्टेट बनता है चलिए अगला कुशन यहाँ पर डिसकस करते हैं कि की शहर की गोरी चीते को मद्यप्देश शिनियर बेडमिंटन रेंकिंग खिताब दिया गया तो दोस्तों मद्यप्देश के इंदोर चिले की गोरी चीते को खुल करने भी बहतर खिलका प्रदेशन आपका दिखाया था तो इंपोर्टेन हमारे लिए बनता है नाम गॉरी चीते का किस से बिलों करती है तो दोस्तों बेडमिंटन की यह आपकी खिलारी है और मद्यप्र देश के हिंदोर से ही आपके बिलोंग करते हैं तो सती इंदोर के समाओगे और तेहसिल वी है तो अगर आपसे पुछा जाएकけど सर्वादिक जनसंख्या वाला चीला सर्वादिक जनसंख्या वाला संभाग या सर्वादिक जनसंख्या वाली तेहसिल कौन सी है तो तीनों में दोस्तो नाम जो है आपका किसका आएगा तो यहां पर जो है इंदोर का नाम आएगा तो यहां भी हमारे लिए दोस्तों यहां प सिंधिया के द्वारा दोस्तों आपका किया गया जो कि वर्तमान में भारत के नागरी कुटे यान इस पात मंत्री है अपने आप में इंपोर्टन कोशन बनता है अगला कोशन एक उद्ध्योगी के इंजिनीरिंग एक्सफो 2023 का आयजन की शहर में किया जा रहा है तो दोस्तों इसका आयजन मद्यप्रदेश के इंदोर शहर में किया जा रहा है अगला कोशन था कि स्री सिर्वासिंग चोहान ने किस राष्टि द्यान पर बनी फिल्म कुनो रिटर्ण ओप चिता का विमोचन किया गया तो कुनो नेशनल पार पर बनी यह जो आपकी यहाँ पर फिल्म ह है उसका यहाँ पर टीजर जो है किसने लोंच किया तो मुख्यमंत्री सिर्वासिंग चोहान के द्वारा लोंच किया गया था चलिए प्रिवेस मंत के कुछ मद्यप्रुदेश के करेंट डिसकर्शन कर लेते हैं पहला कोशन था कि हाली में निरू सिंग ग्यानी को सताफ्रा की बात करें 1924 में सताब्न दूस्तों मुंबई में इस्ती थे एंस टी का महिला प्रसिक्षान कोलेज दूस्तों आपका इस्ति के भांडेर में गयेस आदारित प्रत्म विद्वत्र सियंत्र अगला कोशन है कि देश की पहली चिकिसा सिक्षा चात्र रभी मायोजना को किस राज्य में लागू किया जाएगा तो दोस्तों इसको जो है आपका मद्द्रदेश में लागू किया जाएगा ओप्शन है दोस्तों यहाँ पर आइट अंसर बनता है अगला कुशन है कि हाले में मद्द्रदेश का कौन सा जिला नशामुक्ति अभिहान के तत प्रथम इस्तान पर रहा है तो केंद्रीय सामाजिक ने आए एंभिकारी मंद्राली द्वारा कराएगा गई कि गरेडिंग में मद्यप्देश देश में पहले नंबर पर आया मद्यप्रदेश फिल्प को भी देश में पहला का मिला है इंपोर्टन बनता है दोस्तों दरिया की बात आहिए तो दरिक पिच्यानकारी देख लेते हैं इसका प्राची नाम दोस्तों दिलिपनगर भी था और इसको लगूब रंदावन के नाम से जाना जाता है जो प्रसिद्ध जेंतीर थे इस्ताले सोनागिरी यहीं परिष्टी थे पितामरा सक्ति पिट यहीं परिष्टी थे सतकंडा महल कंहर अगला कुशन है कि हाली में किस राज्य सरकार को सिख्षा के छेत्र में गौवर्मेंट गौवर्मेंट सेक्टर इनसियोटी अवार्ड टू प्रमोट डिजिटल रर्निंग प्रदान किया गया तो दूस्तों यह मध्यपदेश को मध्यपदेश को जोए यह आपका यहां प 08un exampantra ट्रांसपार्मर इस्तापित किया जाएगा तो दोस्तों यह मध्यपदेश के दमो चिले में में आपका इस्तापित चाहेगा इंपोटेंट कोशन के विकास केंद्र आपका यहीं पर इस्तित है चलिए पीछले वीडियों में जो कोश्चन पूछा था उसकी यहां पर चर्चा कर लेते हैं दोस्तों कोश्चन था कि हाली में मध्यपदेश शरकार के द्वारा किस विभाग का नाम धर्मस विभाग करने का नहीं लिया है तो उने डिटेल में बताया है कि वर्ष 2016 में उस ततकालीन मुख्यमंत्री स्विरा सिंग जी चोहां ने आनंद विभाग का गठन किया था बाद में कमला सरकार ने आनंद विभाग को धर्मस वग के साथ मिलाकर अध्यात में विभाग बनाया था वर्तवान में वापिस मुख् फुक्षहू ज sided with the campus ऑहिए अनुग्रह पंडे वन्हों बेरा सिंसटे आ घंद स्थीन में रायट अश्र लौदी टो सुर्यंति abethें यह यह इव पर या रियरान सवी टे पूर्ट दिया है तो यह वह लोग तर जिन्हों ने पिछले उडियो में जो कोश्चन पुछा उसक का राइट अंसर यहां पर दिया है आज का प्रश्ण जिसका जवाब आप सभी को कमेंट करके बताना है कि सचिन तेंदुलगर ने दुनिया का पहला दोराश्य तक मध्यप्देश के किस इस्टेडियम में लगाया था चार उप्षन है केप्टन रूप सिंग इस्टेडियम किस इसकी इसकी पीडिय पर चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रूप जोइन कर सकते हैं उसके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिशन बोक्स में आपको मिल जाएगे तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तक तक के लिए चाहिएंद